भारतीय नववर्ष शुरू हो गया है। विक्रम संवत के अनुसार चैत्र प्रतिपदा से ही हिंदू नववर्ष की शुरुआत होती है। इस मौके पर आज हम बात करेंगे विक्रम संवत की। नमस्कार, आप देख रहे हैं IDTV indradhanush. विक्रम संवत एक कैलेंडर है। उज्जैन के सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा लगभग बारह वर्ष पूर्व विक्रम संवत की शुरुआत की गई थी। विक्रम संवत के अनुसार ही भारत के सांस्कृतिक मूल्य जुड़े हुए हैं। चैत्र मास की शुक्ल प्रतिपदा से नववर्ष मनाया जाता है। विक्रम संवत के उद्भव एवं प्रयोग के विषय में विद्वानों में मतभेद है। मान्यता है कि सम्राट विक्रमादित्य ने ईसा पूर्व संतावन में इसका प्रचलन आरंभ कराया था। फारसी ग्रंथ कलीतो दिमन में पंचतंत्र का जिक्र है, जिसमें विक्रम संवत की बात कही गई है। विद्वानों ने सामान्यतः कृत संवत को विक्रम संवत का पूर्ववर्ती माना है। वैसे तो फाल्गुन माह के समाप्त होते ही नववर्ष प्रारंभ हो जाता है, पर कृष्ण पक्ष के बाद चैत्र मास के शुक्ल पक्ष में जिस दिन सूर्योदय के समय प्रतिपदा होती है, उस दिन से नव संवत्सर प्रारंभ होना माना जाता है। इसी दिन को भारत के अन्य हिस्से में गुड़ी पड़वा सहित अन्य कई नामों से जाना जाता है। विक्रम संवत जब प्रारंभ नहीं हुआ था, तब युधिष्ठिर संवत, कलयुग संवत और सप्तऋषि संवत प्रचलित थे। सप्तऋषि संवत की शुरुआत तीन हजार छिहत्तर ईस्वी पूर्व हुई थी, जबकि कलयुग संवत की शुरुआत इकतीस सौ दो ईस्वी पूर्व हुई थी। इन सभी में एक चीज कॉमन है कि सबकी शुरुआत चैत्र प्रतिपदा में ही होती है। कलयुग संवत, सप्तऋषि संवत और युधिष्ठिर संवत में कई खामियां थी, इस कारण विक्रम संवत प्रचलित हुआ। इसमें पंचांग की बातों के साथ ही बृहस्पति वर्ष की गणना को भी शामिल किया गया है। अब जानते हैं कि विक्रम संवत कैसे प्रारंभ हुआ। इसके पीछे जो प्रचलित मान्यताएं हैं, उनमें मुख्य रूप से सम्राट विक्रमादित्य को ही इसका जनक माना गया है। विक्रमादित्य न्यायप्रिय थे, अपनी प्रजा के हित का ख्याल रखते थे। विक्रमादित्य के काल में उज्जैन सहित भारत के एक बड़े भूभाग पर विदेशी शासकों का शासन था। वे काफी क्रूर थे। विक्रमादित्य ने प्रजा को उनसे मुक्ति दिलाई और अपना शासन स्थापित किया। इसी विजय की स्मृति के रूप में विक्रमादित्य ने विक्रम संवत पंचांग का निर्माण करवाया था। अनेक विद्वान विक्रम संवत को उज्जैन के राजा विक्रमादित्य द्वारा ही प्रवर्तित मानते हैं। इस संवत के प्रारंभ की पुष्टि ज्योतिर्विद्याभरण ग्रंथ से होती है, जो तीन हजार अड़सठ कली अर्थात चौंतीस ईसा पूर्व में लिखा गया था। इसके अनुसार विक्रमादित्य ने तीन हजार चौवालीस कली अर्थात सत्तावन ईसा पूर्व विक्रम संवत चलाया। इसके अलावा तीसरी सदी के बरनाला के स्तंभ, जिस पर अंकित लेख से यह स्पष्ट होता है कि विक्रम संवत कब से प्रचलित है। तो दर्शकों, कैसी लगी ये जानकारी हमें ज़रूर बताएं और जुड़े रहे IDTV indradhanush के साथ। धन्यवाद।